क्लासिज विद कवरजीत चैनल विच तो अड़ा स्वागत है वीडियो देखन लेए लाइक करो चैनल सब्सक्राइब करो ते मेरी आन वाल ये वीडियो देखन लेए बेल आइकन नूँ जरूर प्रेस करो सत्ष्य काल बच्चो हाजिर हां अगली वीडियो लेके आज अपा पढ़ांगे महां कवी कालिदास पारें ते जड़ा महां कवी कालिदास जी ही सी एक बहुत प्रसिद कवी रहे हन बहुत ज़्यादा कवी तामा इनाने लिखिया हन कवी तावांदे अपा इनानों राजा कह सकते हैं ए लेक जड़ा लिखिया है जी एहे लिखिया होया प्रफेसर प्यारा सिंग पदम जी द्वारा जिनांता जीवन काल रहे हैं 1921 सुट लेके 2001 तक ठीक है जी आओ अपा उन महां कवी कालिदास पढ़ दे हां कोई हिंदुस्तान दा कलाकार स्याना आख गया है लोक जिस जोबनवंती सुंद्री नूं कवीता दे नानल साद दे आ रहे हन ओहों कालिदास दी प्रीत्मा सी ओहों अपने स्यंबर समें कालिदास तो वदी एक सुंदर वर होर लब रही लब ही नहीं सकी कालिदास दे कवीता दी बहुत सुंदर जोडी बनी तो ऐसी प्रेम परी मनोहर जोडी के दों में आमर होगे इस विच की कहना चौंदा कभी लेखक की जड़ा महां कभी कालिदास सी ओह कवीतामा लिखनी दा राजा सी मतलब के कवीता दा एक किसमी दा पती सी हो ते जड़ी कविता सी ओह दी प्रीत्मा सी ओधी प्रेमिका सी ठीक है जी ते वो अपने स्वंबर समे कालिदास तो वदी एक सुंदर वार होर लब ही नहीं सकी मतलब कि कविता जड़ी है ओहो सिर्फ कालिदास ही लिख सकदा सी यानिके सब तो वदीया जड़ी कवितावा लिखिया हनो कभी कालिदास ने ही लिखिया हन कालिदास ते कविता दी बहुत सुन्दर जोड़ी बनी ऐसी प्रेम परी मनोहर जोड़ी के दोवें हमर हो गए एहे रसिक दिलां दे राजा ते राणी साथ इना दी सल्पनत सदा सहितिक हिरद्या ते काईम रहेगी ते कालिदास अपने समेदा राजा बिक्रमा जीत सी ते कविता उस दी पटरानी सी असी उस शहनशा बारे कुझ नहीं जान दे कि ओ कित्थे थे कदों जम्या कित्थे उस अपनी बचपन दी खेड़ खेड़ी किमे किस आश्रम विच उसने विद्या पड़ी जिन्दगी दे कीकी उतरा चड़ा उसने देखे उस दे जीवन दा कीप छोकर सी उस दे माप्या दा की नाम सी उस दा केड़ा खान दान सी सानु उस वारे कुझ नहीं पता इस सब कुछ ना जानन दे बावजूद असी एह जान दे हां कि कवता उस शेहनशा दी मलका सी वो मलका आख दी है उस दी हून तो कोई इनकार नहीं कर सकता जितना चीर में संसार ते जिउन दी हां असी दो में अमर हां कितनी अजीव गटना है कि एक अबला सदियां तो मोय पुरिशन जियोंदयां रखी आ रही है नारी दी करमात कवता अपनी प्रीतम कालिदास बारे जो कुछ दस दी है उस ओहो ते दस दी ही है उन लोक होर पड़तलना करके उस बारे ना जानियां गल्ला नुवी जनना चौन दे हन ओ अनमान ला के दस दे हन के कालिदास हिंदुस्तान दे परतापी बादशा बिक्रमा जीत दे नो अध्रवारी रतना विच्चों एक सी पुराना इतिहास का राज त्रंगनी दा करता कलन अपनी पुस्तक विच तिन बिक्रमा दित्तां दा जिकर करदा है केडा किस समय एहे नहीं पता एक बिक्रमा दित ग्यारवी सदी विच भी होया है एक चौथी सदी विच ते एक पहली सदीतों भी पहला दस्या जान्दा है इस पहली बिक्रमा दित दे नाम दे ही पहली ई सदीतों चुपंजा वरे पहला इस दा बिक्रमी सम्मत शुरू होया जो कुल समा पहले मालवा सम्मत दे नाम दे भी प्रच्दित रहा यही बिकर्मा दित उजयन दा बादशा सी तो इस दे दरबार दा शिंगार कालिदास सी कालिदास अपनियां पुस्त का विच उजयन नगरी दा चंगे गुडे सने नल प्यान करदा है आम रवायत भी है कि कालिदास बिकर्मा जीत दे दरबार दा महा कवी सी पर यही निर्णा करना जरा उखा है कि किस बिकर्मा जीत दे समय इहे कवी होया ओ जिस वेले भी होया ओ समा सुनेरी सी ओ समा ओ राजा पागवान होएगा जिस दे दरबार विच उसने अपनी कवता दे श्लोक उचारे सानु की लोड है इस गोरक तंदे विच पैन दी कि इस गुलाव दे बुट्टे ने कदो जनम लेया साड़ा का मुझ दे फुला दी पिन्नी पिन्नी वाशना नाल अपने दिल दिमाग दा मौतर करना है इसे तराल कुछ लोग उस दी जाती ते तरमवारे वी पिन्न विचार रखते हन कोई कहनदा है वो सारसूत ब्रामन सी कोई उसनो बंगाली, कोई कश्मीरी ते कोई पंजाबी दास्दा है दरासल गल एहे है के काली दास अती सुन्दर रतन सी जिसनो हर प्रांत या जाती वाला अपना दसना चौदा है ओक आव सुन्दरता करके सबनो प्यार लगदा है सुन्दरता दी जात जनम परखनी स्यानप्दी गल नहीं पाई वीर सिंग जी ने ठीक कहा है जात जनम ते असल नसलनो कोई कदेना च्छाने जद सुन्दरता दर्शन देवे सब कोई अपनी जाने साड़े लिए इनना जानना ही काफी है क्यों कवी सी ते हिंदुस्तान दा कवी सी साड़े कवी दी कोई जात नहीं हुन दी ते ना ही उसदा कोई मजब हुन दा है उस्दी कवता ही उस्दा साब कुछ हुंदी है जो होना सी उस्दी काव रचनावल ओंदे हैं कालिदाजियां साथ पुस्त का पर सिदहन चार कावय ते तेन नाटक रगुवंश, कुमार संभव, रितु संहार ते मेग दूद ये चार कावय हन ते अभिग्यान शकुंतला, विक्रमोर वर्षी, ते माल विकाग निम्रित तिन नाटक हन इना तो इलावा होर वी दास पंदरा पुस्त का कालिदाज दे नाम नाल मनसूब कितियां जन्दिया हन परोना भारे निश्चित तो और ते कुझ नहीं केहा जा सकदा पहली है रगुवंश, अपर रगुवंश भारे पढ़ दे हां रगुवंश महा कावय है, इस दी कथा कहानी दी उसारी बाल मे की रामायन दे अधारते है सूरजबंसी राजयां दा, जीवन समाचार है, इस दे कुल उन्नी सरग हन, इस महा कावय विच नदियां, बगगां, पहाडां, पिंडां, शैरां ते कुदरती नजारें दे, चित्तर बहुत सोने चित्रे हन कभी ने आरिया ये सब्याचार दे हर पहलो नू सिखर ते पुज्या दरसाया है, होर भी पूगोल, खगोल, विज्ञान, फिलास्पी आदी दी जानकारी उस दी रचना दे हर हिस्से तो जाहर हुन दी है अग्याजी कुमार संभव इस विच पार्वती ते शिव जी दी प्रेम मिलनी ब्यानी गई है, हिमाल्यादियां बरफानी चोटियां दा सिखर आजवी दिलनू ठंडा ठंडा ते मन मोहना लगदा है इना चोटियां विच ताप कर दे शिव जी नू वेक के ही पार्वती मोहत हो गई सी पहली पहल शिव समाद्धी विच्छान ओ अपनी समाद्धी खोल दे नहीं, पार्वती बेचैन है काम दे वोना दा समाद्धी खोलन लेई आउन्दा है, फिर शिवा दे तेज नैन उसनू पस्मापूत कर देंदे हन आखर उमा पार्वती दा प्यो हिमाल्या इस प्रेम मिलनी दी परवानगी दे दिन्दा है इस रचना दे आठसार गहन अगला है रित्तू संहार एक एवल मुखतलिफ रुत्ता दे ब्यानदा इक निका काव्य है ग्रीखम तो शुरू होके बसंत रुत्ते मुखदा है ग्रीखम मतलब के गर्मिया तो पावे यही छोटी जही रचना है पर कुद्रदा रासमबाननली इहे एक अमोलक चित्रावली है कवी ने छेया रुत्ता दी सुंदर्तानू अपनी कवता दी जन्जीद नाल इक को था बान रख्या है अग्य है मेग दूत मेग दूत विच की है एहे विक निका जिहा काव्य है इस विच कवी ने मेगां दी सामली उजली सुन्दर्ता दे पिन पिन नजारे चित्रे हन असल कहाणी ए है के देवत्यां दे खजांची कुबेर एक यक्ष नू श्राप दे रिन्दे हन जिस करके उसनू साल पर अपनी प्रित्मा तो विचोडे विचोडे रेना पेंदा है यक्ष रामगिरी ते रेन्दा है उस दी पतनी अलका पुरी विच है जो के कैलाश दी चोटी ते एक बस्ती है सावन दे वर्दे मेगा ते चमकदियां विजलियां विच दोहां प्रेमिया नू विचोडे दा समा गुजारना पेंदा है इस समें यक्ष अपनी प्रित्मा पास मेग नू दूत बनाके अपना संदेश देनले पेज़दा है कवी दी कल्पना विखो मेग नू सुनेहा देके अलका पुरी वल तोरे आते ता कीर किती है तू की ते ठहना नहीं होवेगा जन्दा जन्दा नदियां दे पाणी पिन्दा उस देश जरूर पहुंचना मेरी प्रित्मा तेरे संदेश नू सुननले युड़ी इक विच खुलोती होवेगी अगे है अभी ग्यान शकुंतला इस नाटक दे पांजां कहन इस विच कवी ने हिंदुस्तान दे शहजादे दुश्यांत दे बन विच रहन वेले रहन वाले रिशियां दे कुड़ी शकुंतला दे प्रिद्दा ब्यान किता है दुश्यांत शिकार खेड़दा खेड़दा रिशियां दे आश्रम पास आजांदा है जित्ते शकुंतला अपने असे हेली आनल फुल वाडी नो पाणी दे रही है एथे ही दोहां दा मिला आपुंदा है शहजादा शकुंतला दी उंगली विच प्रीत निशान नी अपनी मुंदरी पाजांदा है कुछ समेवाद शकुंतला दा पिता उसनों अपने सौरे कर पेज़दा है प्रंतु दुश्यांत दुरबाशा दे श्राप कारण उसनों पुल जांदा है शकुंतला मुंदरी दिखाण लाग दी है प्रंतु मुंदरी रस्ते विची कि ते पानी प निगल जन्दी है ते मच्छी मच्छी पकड़ के ले जन्द है ते मुंद्री दुश्यांत पास पूझ जन्दी है मुंद्रिन वेखंसार उसनुष कुंतला ते दे मसूम प्यार दी आदा जन्दी है ते ओहो बन विछोड़े दी दिन गुजार दी अपने नम जम्मे बच्चे परतनाल दिल पर चावा कर दी है ते ही दुश्यांत मिलाप हो जन्द है अगला है विक्रमो रवशी नाटक इचंद्रबंशी कांदान दे राजा पूरूर वर्ष ते रवशी दी प्यार कहानी दा नाटक है राजा पूरूर वर्ष नरायन रिशीदी थी उर्वशी नो देनतां दे पंजेविच्चों छुडाग के लियोंदा है इस समय दोहांदा प्यार पैजन्दा है ते उर्वशी जाना नहीं चांदी उस दी सहेली चित्रलेखा केंदी है महराज उर्वशी नो जान दी आग्य राजा बिरहे नाल बेचैन रेंदा है फिरो हो दैवी शक्ती नल राजे दे दर्शनानों आंदी है प्रन्तु फोर्ण सुर्ग वाले उसनू लच्मी स्वयंबर नाटक खेड़न लई साधलेंदे हन उत्थे नाटक खेड़न वी उसनू पूरू वर्ष दा प्यार नहीं प सुर्गों बाहर कड़ दिन्दे हन इंदर इस श्राब नू सुखदाई बना दिन्दा है कि जितना चीर उर्वशी तरती ते रहे राजा पूरू वर्ष पास रहे यू स्याना नाटकार सुर्ग ते तरती दा व्या कर दिन्दा है एक दिन राजा ते उर्वशी विछड जन आगली रचना है माल विकाग निमर्त निमिर्त इस विच राजे अगनी मृत्र दा एक बोधी पिक्षणी नाल प्रीत किस्सा ब्यान किता गया है सारे विद्वान इस नाटक नू कालिदास दी रचना मन्यन ते इतफाक नहीं कर दे पर कई विद्वान दा विचार है कि एह उस दी रचना है कालिदास दे नाटक सुखान थान, हिंदुस्तानी विचारवान, जिन्दगी धा मनोरत पर्मानन बन दे हन इसलिए इत्थों दे नाटक कार जीवन संग्राम दिखाके आंत विच कुशी ते शांती दा नजारा ही मूर्ती मान कर दे हन पच्छम विच नाटक वदेरे दुखान दिखाय जन्दे हन जो जीवन नू निरास्ता जी खड विच सुट के शांती दा संदेश नहीं दिन्दे कालिदास दी कविता कच्चा दुद्ध है किते पतली लसी नहीं हर गाल विच कोई ना कोई चमतकार पाया जन्दा है उस दिया उप मामा बहुत मनिया गया हन सौखे सौखे निके निके शब्दाराल होडा फुल ब्यान तोरी जन्दा है प्रंतु कवी जदों प्यानक नजारे चिकरदा है तब बिजली वर गे गर्जवें शब्द लेया हन्दा है बोली दे उस दा अजब कबू है इक दो बुर्श मार के ही तस्वीर मुकमल कर दिन्दा है कवी हर गाल नुक टाक्श नड़ ब्यान करन विच माहिर है कालीदास सुंदरता दा कवी है सुन्दर्टा दा ब्यान ओ बोच सादियां गलना विच कारजन्दा है कहीं था बुझार्टा पापा के वी यों असी वेख दे हां के काली दास दे सुन्दर्टा दे ब्यान बिर्हुन दे व्याकल चित्तर कुदरती नजारे हर पहलू तो पूरे-पूरे उतर दे दिस दे हन पूरुप दे लोग काली दास दा नाम कविता दा सब तो उच्चा म्यार दसन ले वर्त दे हन इक विद्वान समालोचक ने ता केहा है के हाथ दी चीची लागली उंगली नू अनाम का दा नाम एवे नहीं दित्ता गया इस दे अर्थन उस दा कोई ना था नहीं या ओ है ही नहीं इस दा कारण ओए दास दा है के जदो कवियां दी गिनती करन लग गया पहले चीची ते काली दास दा नाम गिने आ उस्तो बाद अजेहा होर कवी कोई नहीं होया इसलिए अगली उंगली अनाम का दा नाम भी सार्थक हो गया क्योंके अग्ये नाम लेंड नूं कालिदास दे मकाबले दा होर कोई कवी है ही नहीं सी पच्छम वालियां पास सब तो चंगा कवी शेक्ष्पियर है उना कालिदास दी प्रतिवादा माप एक आके किता किता कि ओह हिंदुस्तान दा शेक्ष्पियर है इस तो वद ओह विचारे कुछ कैवी नहीं सी सकदे अजे पता नहीं पूर्व ते पच्छम वाले समूँ काव प्रेमी कितना चिर उस दे कविता दे मैक दे फुलांदी सुगंदी मान दे रहनगे ए सुगंदी मुक्कन वाली नहीं है एसी बच्चिव अपना पाठ महा कवी कालिदास जो के सदे सब तो पहले मश्हूर पर सिद कवी होए हन ते उना दे जिड़े रचनावा हन उना बारे अप्पा संखेव विच पढ़या है जे तुसी है कली-कली रचना पढ़ना चौन दे हो ता किसे भी लाइब्रेरी विच दुसी है लाय सकते हूँ ते एसी अपना जिड़ा पार्ट जे तो नूँ समझ आया हुए चंगा लगा हुए ता इसनू लाइक ते शेर जरूर करना और चैनल नूँ जरूर सब्सक्राइब करना ताके मेरी आउन वाड़ी जड़ी वीडियो हन हो हो सब तो पहलना तो डेकोर पॉंच सकन थैंक यू तान बाद